नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत है आपका InvesTech Gurukul चैनल में। तो दोस्तों, groww app के जरिए आप म्यूचुअल फंड में बहुत ही आसानी से अपना इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं, जिसके लिए आपको कोई भी एनुअल चार्जेस या मेंटेनेंस चार्जेस पे करने की जरूरत नहीं है। तो चलिए देखते हैं कि groww app में आप अपना अकाउंट कैसे ओपन करके म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं।
तो सबसे पहले आपको ग्रो एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। मैंने डायरेक्ट लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जहां से आप डायरेक्टली ग्रो एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद में ग्रो एप्लीकेशन का इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिखेगा। आप अपने ईमेल आईडी के थ्रू में ग्रो एप्लीकेशन में लॉगिन कर सकते हैं।
आपके मोबाइल में जो भी ईमेल आईडी ऑलरेडी लॉग्ड इन है वो ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लिए जाएंगे और उसमें से जिस ईमेल आईडी से भी आपको लॉगिन करना है उस ईमेल आईडी को आप सेलेक्ट कर लें। नेक्स्ट पेज पे आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल कर लेना है और सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आ जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिल करना है और अपने मोबाइल नंबर को वेरीफाई कर लेना है। तो मेरा मोबाइल नंबर वेरीफाई हो चुका है। अब नेक्स्ट पेज में आपको अपना पैन नंबर यहाँ पर फिल करना है। पैन नंबर आपको कैपिटल लेटर्स में फिल करना है। फिल करने के बाद में आपको यहाँ पे क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना है। तो अब आपका जो ऑफिशियल नेम पैन कार्ड के अगेंस्ट में रजिस्टर्ड है वो नेम यहाँ पे आपका फेच होकर के ऑटोमेटिकली फिल हो जाएगा। यहाँ पर आपको नेम कंफर्म करना है। नेक्स्ट पेज पे आता है डेट ऑफ बर्थ, जहाँ पे आप डायरेक्टली अपना डेट ऑफ बर्थ फिल भी कर सकते हैं या कैलेंडर ऑप्शन का यूज करते हुए आप अपना डेट ऑफ बर्थ फिल कर सकते हैं। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है और आपका जो भी जेंडर है, मेल फीमेल जो भी है, उसको आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। मैरिटल स्टेटस आपका जो भी हो, सिंगल हो, मैरिड हो, आपको यहाँ पे चूज कर लेना है। अब हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे अपना ऑक्यूपेशन पढ़ना है, चाहे आप वो प्राइवेट सेक्टर में हैं, स्टूडेंट हैं, पब्लिक सेक्टर में एम्प्लॉयड हैं, प्रोफेशनल हैं, जो भी आपका ऑक्यूपेशन है उस ऑक्यूपेशन को आपको यहाँ पर चूज कर लेना है।
अब आपको यहाँ पे अपना ईयरली इनकम सेलेक्ट करना है।
इसके बाद में आपका जो भी ट्रेडिंग एक्सपीरियंस है उसको इस पेज में सेलेक्ट कर लेना है। अगर आपके पास में कोई भी ट्रेडिंग एक्सपीरियंस नहीं है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप नो एक्सपीरियंस पे क्लिक करके नेक्स्ट पेज में जा सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट पेज आता है detail requires to finish KYC। इसमें आपको अपने मदर का नेम देना है और फादर का नेम फिल करना है। उसके बाद में आपको यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। अब नेक्स्ट पेज पे आपको अपने बैंक सेलेक्ट करने का ऑप्शन देना होता है। इसमें आपको जिस बैंक के थ्रू भी अपना ट्रांजैक्शन परफॉर्म करना है, चाहे वो म्यूचुअल फंड हो या तो कोई स्टॉक हो, जिस बैंक अकाउंट से भी आपको अपना ट्रांजैक्शन करना है आपको वही बैंक अकाउंट यहाँ पर फिल करना पड़ेगा। और एक बात आप यह ध्यान रखें कि जिस बैंक अकाउंट को भी आपने यहाँ पे सेलेक्ट किया है बस उसी बैंक अकाउंट के थ्रू में आपका ट्रांजैक्शन होगा। आप किसी भी और बैंक अकाउंट के थ्रू में आप अपने वॉलेट में या तो आप अपने groww app में कोई भी ट्रांजेक्शन नहीं कर सकते हैं।
अब यहाँ पे आप अपना डायरेक्टली ब्रांच का नाम यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं या आईएफएससी।
कोड के थ्रू आप अपने ब्रांच को लोकेट कर सकते हैं। आईएफएससी नंबर को चूज करते ही आपका जो भी बैंक का जो एड्रेस होगा वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे पॉपुलेट हो जाएगा। इसी के साथ में आपको यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर फिल करना पड़ेगा।
अब आपको यहाँ पे वेरीफाई बैंक पे क्लिक करना है। वेरीफाई बैंक पे क्लिक करने के बाद में ग्रो खुद से आपके बैंक अकाउंट में एक रुपये का क्रेडिट करके आपके बैंक अकाउंट को वेरीफाई करेगा। जैसे ही आपका बैंक अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा और आपके अकाउंट में एक रुपये डाल दिए जाएंगे, आप ऑटोमेटिकली नेक्स्ट पेज पे चले जाएंगे।
अब आपको यहाँ पे ऑनलाइन ही आधार के थ्रू अपना केवाईसी कंप्लीट करना है।
यहाँ पर प्रोसीड फॉर केवाईसी के ऑप्शन को क्लिक कर लेना है और यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेना है। हमको ऑथेंटिकेट आधार के ऑप्शन को क्लिक कर लेना है। नेक्स्ट पेज आता है डिजी लॉकर का ऑथेंटिकेशन पेज। यहाँ पे हमें अपना 12 नंबर का आधार नंबर यहाँ पर फिल करना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। हमारे मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा जिसे हमें यहाँ पर फिल करके कंटिन्यू के ऑप्शन को क्लिक कर लेना है और यहाँ पर अलाउ के ऑप्शन को क्लिक कर लेना है। अब आपका यहाँ पर जितने भी रिकॉर्ड्स हैं, ऑफिशियल रिकॉर्ड्स हैं, वो फेच कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा समय लग सकता है, तो आपको इस पेज पे थोड़े समय के लिए वेट करना पड़ेगा। अब आपको यहाँ पे पैन डिटेल्स भी फेच करने के लिए पूछा जा रहा है, तो आपको यहाँ पर फेच पे क्लिक कर देना है। अब हमारी जो ऑनलाइन केवाईसी है वो यहाँ पर सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुकी है। अब हमें प्रोसीड फॉर केवाईसी के ऑप्शन को वापस से सेलेक्ट कर लेना है। नेक्स्ट ऑप्शन में आ जाता है आपके सामने टेक अ फोटो का ऑप्शन। यहाँ पर आपको अपने कैमरे के जरिए अपना फोटो कैप्चर करना होगा। इसके लिए आपको यहाँ पे कैमरा के ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसके बाद में इसको अलाउ करना है। अब आपको यहाँ पे लुक्स गुड के ऑप्शन को क्लिक कर लेना है। अब नेक्स्ट ऑप्शन आएगा सिग्नेचर वेरिफिकेशन, जिसमें आपको अपने साइन को वेरीफाई करना है। इसके लिए आपको यहाँ पे प्रोसीड टू सिग्नेचर के ऑप्शन को क्लिक करना है। यहाँ पर अब एक स्क्रीन आ जाती है जहाँ पे आपको अपने फिंगर के द्वारा यानी कि अपने उंगलियों से इस स्क्रीन पे वैसा ही साइन करना है जो कि आपका ऑफिशियल साइन है। इस साइन को करने के बाद में आपको यहाँ पर सबमिट ऑप्शन दिख रहा है, उस सबमिट ऑप्शन को क्लिक कर लेना है। अब आपके सामने नेक्स्ट पेज आता है नॉमिनी डिटेल्स को फिल करने का, जिसमें कि आप अगर चाहें तो अपने नॉमिनी डिटेल्स अभी ही फिल कर सकते हैं और अगर आपको अभी नॉमिनी डिटेल्स फिल नहीं करना है तो आप बाद में भी इसको फिल कर सकते हैं। अगर आपको बाद में फिल करना है तो आप नो स्किप दिस के ऑप्शन पे जाएंगे, लेकिन अगर आपको अभी ही अपने नॉमिनी डिटेल्स को फिल करना है तो आपको यहाँ पर यस प्रोसीड के ऑप्शन को क्लिक करना होगा।
यहाँ पर आप जिनको भी नॉमिनी बना रहे हैं आप उनका नाम यहाँ पर फिल कर देंगे। उसके बाद में उस नॉमिनी के साथ में आपका क्या रिलेशन है, इस रिलेशन को आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर फिल कर दिया जाएगा और उसके बाद में आता है नॉमिनी आइडेंटिटी प्रूफ। तो अब जब यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे तो आपको डिफरेंट तरीके के आइडेंटिटी प्रूफ के लिए डॉक्यूमेंट्स दिखेंगे। तो इसमें से आपको जो भी अच्छा लगे, जो भी आइडेंटिटी प्रूफ आप देना चाहें
उसको सेलेक्ट कर लें। जैसे कि मैं अपने केस में यहाँ पर आधार को सेलेक्ट कर लेता हूँ और आधार नंबर को फिल कर देता हूँ और कंफर्म आइडेंटिटी प्रूफ के ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। अब हमारे स्क्रीन पर आधार ई साइन का पेज आ चुका है, जहाँ पर हमें अपने आधार के थ्रू अपना जो फॉर्म हमने अभी फिल किया है groww app का, उसे ई साइन करके वेरीफाई करना है। हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे proceed to Aadhaar e sign. Again यहाँ पर प्रोसीड टू ई साइन के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। अब आपके सामने में ग्रो एप्लीकेशन के थ्रू डीमेट Account Open करने के लिए डिजिटल फॉर्म ओपन होकर के आ जाता है। इस फॉर्म में different terms and conditions mention किए गए हैं। इसको एक बार रीड कर लेना है और पेज के नीचे में आ जाना है और फिर हमें यहाँ पे क्लिक करना है साइन नाउ। इतना करते ही आप एनएसडीएल के ई साइन के पोर्टल पे आ जाएंगे। यहाँ पर आपको अपना टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। यहाँ पर अब आपको अपना 12 डिजिट का आधार कार्ड फिल करना है और सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। आधार कार्ड जिस नंबर से भी लिंक्ड है उस नंबर पे अब आपको ओटीपी आ चुका होगा। यहाँ पर आपको उस ओटीपी को फिल करके वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक कर देना है। इसी के साथ में आपका ई साइन वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है और इसी तरीके से groww app के थ्रू डीमेट Account Open करने का जो प्रोसेस था वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। अब आप यहाँ पे अपने डैशबोर्ड में आ चुके हैं और डैशबोर्ड में अगर आपको अगर म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना है तो आप तुरंत ही म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना शुरू कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना है तो आपको 2 से 3 दिन का समय के लिए वेट करना पड़ेगा, क्योंकि आपने जो भी फॉर्म सबमिट किया है अभी उस फॉर्म को ग्रो खुद से वेरीफाई करेगा और सक्सेसफुल वेरिफिकेशन के बाद में आपका 48 टू 72 आवर्स के बीच में डीमेट अकाउंट को एक्टिवेट कर दिया जाएगा, जिसके थ्रू आप स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकेंगे। यहाँ पर ध्यान देने की ये बात है कि म्यूचुअल फंड्स के लिए कोई भी डीमेट Account Open करने की जरूरत नहीं है, इसलिए जैसे ही आपका ई साइन वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा आप म्यूचुअल फंड में तुरंत इन्वेस्ट करना शुरू कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना है तो आपका डीमेट अकाउंट खोलने तक आपको वेट करना पड़ेगा।
आप अगर नीचे की ओर देखेंगे तो आप यहाँ पे म्यूचुअल फंड का एक ऑप्शन देखेंगे, तो इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और ऊपर में जाकर के आपको डैशबोर्ड पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको अपना पोर्टफोलियो देखने को मिलेगा। अगर आपको किसी भी म्यूचुअल फंड में यहाँ से इन्वेस्ट करना है तो आपको यहाँ पे सिंपली उस म्यूचुअल फंड का नाम सेलेक्ट करना है। जैसे कि मैंने एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी फंड को सेलेक्ट किया है। अगर आपको lump sum one time investment करना है तो आपको वन टाइम पे क्लिक करके अमाउंट फिल करके इन्वेस्ट नाउ पे क्लिक कर देना है। और अगर आपको मंथली एसआईपी करनी है तो आप यहाँ पे जो भी मंथली एसआईपी आपको ओपन करनी है यहाँ पर आप फिल करके उसके एसआईपी डेट को यहाँ पे सेलेक्ट करके कंफर्म पर क्लिक करके इन्वेस्ट करना शुरू कर सकते हैं। वैसे मैं groww app का सेकंड पार्ट भी लेके आऊँगा, जिसमें मैं step by step Groww app में लमसम के थ्रू कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं और एसआईपी में कैसे इन्वेस्ट करना है उसका एक कंप्लीट वीडियो लेकर के आऊँगा। तो आशा करता हूं दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी तरीके के एजुकेशनल और इन्फॉर्मेशनल वीडियोस के लिए हमारी टीम के साथ में जुड़े रहें। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहें, स्वस्थ रहें एंड कीप इन्वेस्टिंग। जय हिंद।